Hello everyone, welcome back to Shape Up Your Life. Being a woman, I can understand the problem which every woman face. और मेरे चैनल पे आपको जितनी भी motivational videos मिलेंगी वो सब वुमेन से ही रिलेट करती हैं। तो आज का टॉपिक लेजीनेस भी मैंने उन्हीं वुमेन के लिए चूज़ किया है जो अपने लेज़ी होने की प्रॉब्लम से परेशान हैं और जिसकी वजह से उन्हें किसी भी काम को लेकर काफ़ी डिफ़िकल्टी फेस करनी पड़ती है। मेरा मानना है जो चीज़ें आपके कंट्रोल में हैं उन पे वर्क ज़रूर करना चाहिए सो that आप अपनी लाइफ को कुछ हद तक ईजी बना सकें। लेकिन हमारी प्रॉब्लम ये है कि जो चीज़ें हमारे कंट्रोल में नहीं होती हम उन्हीं पे ज़्यादा एफर्ट लगाने में विश्वास रखते हैं और सोच सोच के खुद की एनर्जी डिप्लीट करते रहते हैं और फिर हम फील करते हैं that we became lazy. But lazy होना कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है जिसका सलूशन ना हो। तो चलिए पहले समझते हैं कि लेजीनेस है क्या, देन हम बात करेंगे कि हम लेज़ी क्यों होते हैं और साथ साथ उसके सलूशंस भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि बिना किसी प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड किए उसका सलूशन नहीं निकाला जा सकता। सिंपल सेंटेंस में कहें तो लेजीनेस सिर्फ एक एक्सक्यूज़ है। लेजीनेस एक ऐसी चॉइस है जिसमें हम काम ना करना चूज़ करते हैं और लेज़ी होने की यही हैबिट हमें अपने टारगेट्स की तरफ एक्ट करने से रोकती है और result piles of work, then हम इरिटेट होना स्टार्ट होते हैं और जल्दी ही ये इरिटेशन स्ट्रेस में कन्वर्ट हो जाती है। तो क्यों होते हैं हम लेज़ी? ये क्वेश्चन आप खुद से भी पूछ सकते हैं कि हमें चीज़ों को टालने की आदत क्यों है। डिफरेंट सिचुएशंस के अकॉर्डिंग रीजंस भी डिफरेंट हो सकते हैं। आपको अपना काम बहुत बोरिंग लगता है जिसे करने में आप मेंटली पेन फील करते हैं, और बोरिंग इसलिए क्योंकि डेली सेम रूटीन चलती है, उसमें नया कुछ भी नहीं, और माइंड हमेशा नई चीज़ों में खुशी तलाशता है। और हमारे पास एक ऐसा गैजेट है जिसे यूज़ करने से हम हैप्पी फील करते हैं, और चाहे वो खुशी टेम्परेरी ही क्यों ना हो। कुछ काम बोरिंग हो सकते हैं बट we should understand कि वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। लाइफ में हमें सब कुछ अपनी चॉइस के हिसाब से नहीं मिल सकता। घर के कितने काम ऐसे होते हैं जो ना चाहते हुए भी हम लेडीज़ करती हैं, क्योंकि कुकिंग करना तो किसी की हॉबी हो सकती है, but house cleaning, dishes cleaning और लॉन्ड्री किसी की हॉबी हो सकती है, ये एक्सेप्ट करना थोड़ा मुश्किल है। बट लाइफ में सब कुछ अपनी हॉबी से रिलेटेड करने को मिले, नॉट पॉसिबल। सो इस कंडीशन में जो चीज़ काम करती है वो है एक्सेप्टेंस, क्योंकि यही एक चीज़ है जो हमारी लाइफ को ईजी बना सकती है। सो, काम तो करना ही है, तो लेज़ी होने की बजाय उसी बोरिंग काम को इंटरेस्टिंग कैसे बनाया जा सकता है, विचार उस पे करना है, ताकि हर काम को टाइमली कंप्लीट किया जा सके।
Alexa, play Neha Kakkar song.
Shuffling songs by Neha Kakkar.
ਬਾਕੀ ਸਾਰੀ ਫੇਕ ਲੱਗੇ।
और किसी भी बोरिंग काम को निपटाने के लिए you can play your favourite music, जिससे आपका माइंड गुड फील करेगा and you can finish your work without feeling bored. और टारगेट चाहे किसी छोटे से काम का हो या फिर एक सक्सेसफुल लाइफ का, बस इतना याद रखें, जिसे आप इंटरेस्ट के साथ आज नहीं कर रहे हैं उसे कल भी नहीं करेंगे और डे बाय डे आप लेज़ी होते जाएंगे और हर काम को एक मजबूरी समझ के रोते हुए करना अच्छे आउटकम्स नहीं देता है। जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि ह्यूमन माइंड हमेशा खुशी की तलाश में रहता है और हमें उन कामों को करने में कोई इंजॉयमेंट फील नहीं होता जिनमें कोई रिवॉर्ड या कोई एप्रिसिएशन नहीं मिलती। स्पेशली हम वुमेन की जॉब हमेशा से ही थैंकलेस जॉब रही है, जिसमें कोई रिवॉर्ड तो दूर की बात है, बल्कि कई घरों में उन्हें अप्रिशिएट करने की बजाय क्रिटिसाइज़ किया जाता है। But we are very strong. इन चीज़ों को इग्नोर करके लेज़ी होने की बजाय खुद को इम्प्रूव करना हमारे ही हाथ में है। कोई भी पर्सन जॉब करता है तो रिवॉर्ड की फॉर्म में उसे सैलरी मिलती है, तो फिर चाहे उस काम को करने में हम नॉन इंटरेस्टेड ही क्यों ना हो, लेकिन उसमें हम लेज़ी नहीं हो सकते। तो जब आपके पास इसे करने के अलावा कोई और चॉइस ना हो तो आपके पास कोई एक्सक्यूज़ भी नहीं होगा। और ना हम लेज़ी हो पाते हैं उन कामों में जिन्हें हम किसी प्रेशर या किसी और की सुपरविजन में करते हैं, क्योंकि वहाँ एक फियर होता है, फियर ऑफ अ पर्सन और लूजिंग समथिंग। तो जब तक कोई पर्सन अंडर प्रेशर रहता है वो ठीक से काम करता है, लेकिन जैसे ही फ्रीडम मिलता है वो वापस से लेज़ी हो जाता है। इट मीन्स ऐसे लोग अपनी पूरी लाइफ का कंट्रोल दूसरों के ही हाथ में रखते हैं, but it's not right. Control your life by yourself. बात किसी काम की हो या अपनी हेल्थ को सही रखने के लिए एक्सरसाइज करने की, हम तब तक उसे टालते हैं जब तक वो बहुत ज़रूरी ना हो जाए। और लेजीनेस को ओवरकम करने के लिए सेल्फ मोटिवेशन ही परमानेंट सोल्यूशन है। तो खुद को डेली मोटिवेट करने के लिए अपने कामों और उसमें लगने वाले टाइम की लिस्ट बनाना फर्स्ट स्टेप है। अगर आप पाँच मिनट लगने वाले काम को भी पेंडिंग कर रहे हैं देन प्लीज़ बी अलर्ट, आप गलत ट्रैक पे जा रहे हैं। लाइफ में पॉजिटिविटी हम तभी एक्सपेक्ट कर सकते हैं जब हम अपनी मेसी लाइफ को ऑर्गेनाइज करने के लिए आलस को निकाल बाहर करें और ये करने के लिए इंस्टेंट एक्शन लेने की हैबिट बनाएं। बाद में कर लेंगे या कल कर लेंगे वाली थॉट से रिलेशन ब्रेक कर लें। से टू योर सेल्फ, पहले काम फिर आराम। कई बार मोटिवेटेड होते हुए भी हम लेज़ी रहते हैं because of low energy level. जितनी हमारी बॉडी टॉक्सिक रहेगी उतना ही हम लो फील करेंगे और अनहेल्दी फूड ही हमारी बॉडी को टॉक्सिक करते हैं। So as I always say, eat more and more healthy things. अपने टमी को हमेशा खुश रखें with fruits and vegetables. Drink lots of water और एनर्जी को बूस्ट करने के लिए have a cup of black coffee.
जिसका इफेक्ट दो से तीन घंटों तक रहता है और during this time complete all your heavy and difficult work. Energy level high रखने के लिए अच्छी नींद लेना, एक्सरसाइज करना और स्ट्रेस से खुद को दूर रखना बेसिक चीज़ें हैं। अच्छी नींद के लिए रात को सोने से पहले फ़ोन पे टाइम स्पेंड करने की बजाय कोई अच्छी बुक रीड करें और स्ट्रेस से आप हमेशा दूर ही रहेंगे जब आप चीज़ों को एज इट इज़ एक्सेप्ट करना शुरू कर देंगे। काम करना एक प्रैक्टिस है, जो काम की वैल्यू जानते हैं वो कभी भी लेज़ी नहीं हो सकते। अदरवाइज़ हमारे लेज़ी बिहेवियर की वजह से नॉन इंटेलिजेंट लोग भी हमसे आगे निकल जाते हैं, क्योंकि अगर वो उतने इंटेलिजेंट नहीं होते तो वो उतने लेज़ी भी नहीं होते। Hard work is the only key of success and happy life. Laziness दिखने में अट्रैक्टिव ज़रूर हो सकता है, बट सेटिस्फेक्शन काम करने से ही मिलती है। So ladies, come on and get up and complete your pending work, and I will see you in the next video. Till then, bye bye, take care and stay healthy.